नमस्कार दोस्तों, उन लोगों के लिए खुशखबरी है जो भैया अपने विद्यालय में हेड का कार्य कर रहे हैं। हेड नहीं, यानी कि इंचार्ज प्रधानाध्यापक का कार्य कर रहे हैं। अब उनको मिल सकता है जो है हेड का वेतन। ये बिल्कुल फाइनल है, कुछ दिनों में आप भी पा सकते हैं अगर थोड़ी सी कष्ट करेंगे तो, क्योंकि लखनऊ खंडपीठ द्वारा एक आदेश दिया गया। देख,
इंचार्ज प्रधानाध्यापक को प्रधानाध्यापक पद का वेतन दिए जाने के संबंध में आदेश आ चुका है। दोस्तों, सबको पता है कि 2017 से जो है प्रमोशन नहीं हुआ, ना प्राइमरी सेक्शन में हुआ ना जूनियर सेक्शन में हुआ है, और टीचर काफ़ी रिटायर हुए हैं भाई, कितने सात साल हो गए लगभग। तो चलिए, तो माननीय उच्च न्यायालय की खंडपीठ लखनऊ ने ऐतिहासिक निर्णय लिया दिया। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी सीतापुर इंचार्ज प्रधानाध्यापक को प्रधानाध्यापक के वेतन दिए जाने पर छः सप्ताह के अंदर निर्णय लेने को कहा है। माननीय उच्च न्यायालय ने निर्देशित किया है कि इस केस पर निर्णय पूर्व में इलाहाबाद हाईकोर्ट में योजित याचिका त्रिपुरारी दुबे बनाम उत्तर प्रदेश सरकार के निर्णय के तर्ज पर लिया जाए। ठीक है, तो आपको आदेश भी दिखा देते हैं। ये रहा आदेश, स्पष्ट रूप से कहा गया है। ये आदेश है, देख लीजिए आप इसको। रिट नंबर लिखा है, heard learned counsel petition learned state counsel behalf Rishabh Tripathi learned petition has filed seeking direction concern the authority of commencement of payment of a salary of post headmaster of a junior composite school along with arrear interest since he is of officiating on the foresaid post. कहने का मतलब है जो इंचार्ज के जगह कार्य कर रहा है, मतलब उच्च पद पे काम कर रहा है, लेकिन सैलरी जो है उसको वैसे नहीं मिल रही है, तो सैलरी उसको देने के लिए ये आदेश है, बाकायदा आप पढ़िए। ये मामला आया था सीतापुर के एक शिक्षक ने उठाया था कि भैया इंचार्ज का काम कर रहे हैं, सैलरी नहीं मिल रही है। तो इस मामले को लेके जो है मामला आया और वो कोर्ट पहुंचा और कोर्ट में फैसला आया है, और ये छब्बीस सात का है, यानी कि कल का डेट का है फैसला। और उम्मीद करते हैं कि अगर ये फैसला देखते हैं बीएसए वहाँ के क्या डिसीजन लेते हैं, उसके हिसाब से बाकी शिक्षक लोग भी जो है आ, फाइल कर सकते हैं केस कि भैया ऐसा है कि ये देखो इन, होता भी ऐसे कोर्ट में कोई डिसीजन ले लिया जाता है, फिर उसी को बेस मान के आगे के डिसीजन लिए जाते हैं, जिसको बोलते हैं नज़ीर बन गया, वो केस नज़ीर बन गया। जैसे यही है, अगर ये मामला अब कोर्ट तो कह ही रही है, अगर ये मामला सक्सेसफुल हुआ तो इसी का आधार मान के बाकी जो इंचार्ज का कार्य कर रहे हैं वो भी अप्लाई करेंगे, तो उनको भी सैलरी मिलेगी हेड की। ठीक है, तो थोड़ा वेट कर सकते हैं या फिर संघ लोग बात करें भाई इस बारे में कि ये ये मामला है। सुप्रीम हाई कोर्ट ने तो कह दिया भैया लखनऊ खंडपीठ ने कि सैलरी जो है हेड की दो इंचार्जों को, बात होगी फिर बात आगे बढ़ेगी। फिलहाल अब आ रास्ता साफ हो गया है कि भैया हेड की सैलरी जो है मिल।